ऐसा समय आ रहा है जब जानकारी जमा करने का कोई मूल्य नहीं होगा अच्छी याददाश्ट को बुद्धी की तरह पेश करना वेर्थ हो जाएगा आपके बोध की तीवरता और आपकी बुद्धी की तीजी भविष्ची की दुनिया में यही चीजें जादा महत्वपूर होंगी हम ऐसे समय में हैं कि शिक्षा के मामले में हम एक मोड पर हैं आज शिक्षा के बारे में ना सिर्फ हमारी बुनियादी सोच बदलना जरूरी है बलकि शिक्षा में पूर्ण परिवर्तन जरूरी है एक ऐसा समय आ रहा है जब जानकारी एक खटा करने का कोई मूल्य नहीं होगा एक ऐसा समय आ रहा है जब एकत्रित जानकारी को ज्यान की तरह पेश करना अतीत की बात होगी अच्छी यादाश्ट को बुद्धी के रूप में पेश नहीं किया जाएगा जो कि आज की शिक्षप रणालियों की बुनियाद है जिसकी यादाश्ट अच्छी होती है उसे सबसे बुद्धिमान व्यक्ति कहा जाता है खेर आज आप जानते हैं कि आपके सेल्फोन की यादाश आपसे बहतर है हमारे कुछ फोन 600 GB के हैं येकिन मानिया आप में वैसी यादाश नहीं है आपके बोध की तीवरता और आपकी बुद्धी की तेजी ये चीजें आपके दिमाग में भरी मेमरी से जादा जरूरी होंगी ये एक अच्छा समय है बहुत अच्छा समय इंसान के इस बोज को उतारने के लिए ये है नाम के ग्यान का बोज इंसान को मार रहा है एक बच्चे के दिमाग में जानकारी ठूस कर हम कई तरह से उसके जीनियस को मार रहे हैं जो हर इंसान में होता है इंसानी बुद्धी की प्रकरती अलग है हमें यादाश्ट को कभी दुद्धी नहीं मान बैठना चाहिए हर इंसान के पास जीनियस का एक अंश होता है सवाल बस यही है क्या हम उस विशेश जीनियस के बाहर आने के लिए उसे सही तरह का महौल दे पाएंगे यही चुनोती है यही समय है जब आप सभी शिक्षा से जुड़े लोग ऐसे मुकाम पर है जहां आप जितनी जल्दी अपनी शिक्षा प्रणाली को बदलेंगे हमारे बच्चे भविश्य की दुनिया के लिए उतने ही भहतर तयार हो पाएंगे देखिए हमें यह समझना चाहिए हलाकि भारत एक देश है पर भारत के अंदर कम से कम चार से पाँच देश है सभी की जरूरतें एक जैसी नहीं है देश में एक सबसे अमीर वर्ग है लोगों का एक वर्ग उच्च मध्यम वर्ग है जिसकी आकांशाएं बहुत अलग है एक मध्यम वर्ग है जो हमेशा यही सोचते हैं कि हमारे बच्चों को नौकरी वगेरा कैसे मिलेगी साथ ही ग्रामीन और दूसरे आयाम भी है जहां बात है किसी तरह उस समाजिक और आर्थिक गड़े से बहार आने की जिसमें वे फसे हुए हैं हम इन सभी वर्गों को ऐसे नहीं देख सकते कि वे एक हैं ऐसा करना गलत होगा समान शिक्षा के नाम पर हम ऐसा कर रहे हैं मैं इसके पीछे की सोच समझता हूँ पर यह प्राक्टिकल नहीं है इसी वजह से भारत के चात्र विदेश जा रहे हैं और विदेशी विश्वे विध्याले उन्हें 24 अरब डॉलर की शिक्षा देकर पैसे कमा रहे हैं यह बहुत जरूरी है कि हम समाज के हर वर्ग को मदद दे पाएं अगर हम यह मदद नहीं देंगे तो हम अलग-अलग तरह के मनुष्य तयार नहीं कर पाएंगे जो खुशाल देश के लिए जरूरी है हमें लीडर्स चाहिए हमें वैग्यानिक चाहिए हमें शिक्षक चाहिए हमें इंजीनियर चाहिए हमें किसान चाहिए हमें शिल्पकार चाहिए हमें देश को बनाने के लिए कई तरह के लोगों की जरूरत है देखिए 60 और 70 के दशक में ऐसा समय था जब हम इस देश को पढ़ाने के बारे में सोचते थे क्योंकि जब अंग्रेश चले गए तब हमारी आबादी के सिर्फ 7 प्रतिशत लोग पढ़े लिखे थे बाकी अनपड थे तो हमारे लक्ष बस यही था लोग कागस पर अपना नाम लिख पाएंगे यही हमारा फोकस था हमें समझना चाहिए कि हमारे देश की शिक्षा ऐसे बनाई गई थी क्लर्क बनाने के लिए उन्होंने पाया कि भारतिय दुनिया भर में अच्छे कलर्क बनते हैं क्योंकि वे पूरी दुनिया को जीतने की योजना बना रहे थे ये शिक्षा अंग्रेजी महारानी के अफसरों ने तयार की हमने कुछ बदलाव किये हैं पर हमें और बड़े बदलाव करने होंगे मैं कह रहा हूँ ये शायद आपको कड़वा लगे पर मैं कह रहा हूँ भाशा के अलावा अंग्रेजों की शिक्षा का हर पहलू बदलना जरूरी है अंग्रेजी भाशा दुनिया का पासपोर्ट है यह भाशा रखनी चाहिए बाकी सब कुछ हटाना जरूरी है क्योंकि वो एक खास मकसद से बनाई गई थी तब हुक्म मानना बुद्धी से बड़ा था यह अपने बच्चों की परवरिष का तरीका नहीं है यह गुलामों की परवरिष का तरीका है पर अब इसे पलटना शुरू करने का समय आ गया है हम इसे अचानक नहीं बदल सकते वरना चीज़े बिगड जाएंगी हमें इसे बदलना शुरू करना होगा उस आदर्श की और जिसके बारे में हम सोच रहे हैं खेल, कला, संगीत, नाटक जीवन का हर आयाम इस देश का खजाना है, है ना तो लाखों लोगों को एक स्तर तक शिक्षित करना एक बात है ऐसी काबिलियत वाले बच्चों पर विशेश ध्यान देना एक अलग बात है अगर हम ऐसा ना करें तो हमारे पास महान विज्यानिक नहीं होंगे महान मैथमेटिशियंस नहीं होंगे हमारे देश में कुछ भी सार्थक नहीं होगा इस संस्कृती को हमेशा ऐसा पोशन मिला है हम इस देश में कई सबसे महान मैथमेटिशियंस महान संगीत कार महान नर्तक केवल इसलिए पैदा कर पाए क्योंकि जो लोग संगीत सीखने के लिए उन घरानों में जाते थे, वे केवल संगीत और संगीत ही सीखते थे. अगर हम ऐसा नहीं करते हैं, तो हम किसी भी शेत्र में महानता पैदा नहीं कर पाएंगे. सब हर चीज के छोटे तुकड़े जान पाएंगे, पर वे किसी चीज में अच्छे नहीं होंगे. आपको ये समझना चाहिए, ये एक ऐसा देश है जहां कोई हमें हुक्म नहीं दे पाया. यहां तक कि जब अफ्तार आए, वे भी हमें पर हुक्म नहीं दे पाये. हमने उन्हें सिर्फ सवाल पूछे. आदि योगी आए, उन्होंने अपनी प्रिये पतनी से बात करने की कोशिश की, उन्होंने उनसे लाखों सवाल पूछ लिए. कृष्ण ने अपने सबसे करीबी दोस्त अर्जुन से बात करने की कोशिश की, वो भी युद्ध के मैदान में. उस आदमी ने सेक्ड़ों सवाल पूछे. वो चुपचप सुन ही नहीं पाया, क्योंकि यह भारती है. और कहीं, अगर किसी ने कहा कि मैं भगवान का एजिंट, या भगवान का बेटा, या वैसा कुछ हूँ, तो उन्होंने कहा, यही भगवान की इच्छा है. चुप करके सुनो. और सभी ने सुना. इस देश में ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि वैज्ञानिक्ता हमारे स्वभाव में गहरी समाई हुई है. वैसा वैज्ञानिक स्वभाव नहीं है, जो हर चीज़ को खारिश कर दे. जैसा कि आज हो गया है, हमारे पास एक अलग तरहे का विज्ञानिक स्वभाव है. हम हर चीज़ पर सवाल पूछते हैं, पर आदर के साथ. हम नमन करते हैं और कहते हैं, आप मेरे भगवान हैं, पर मेरे सवाल भी हैं, मगर आदर के साथ. क्या यही हमारा तरीका नहीं रहा है? तो हम धार्मिक लोग नहीं हैं. हमारा स्वभाव ही विज्ञानिकों जैसा है. हम हमेशा एक के बाद एक प्रश्न पूछते रहते हैं. आपको स्कूलों में इसे नहीं मारना चाहिए. उन्हें सवाल पूछने चाहिए. स्कूल की किताबों में लिखी चीज परमसत्य नहीं है. पहले से कई ज़ादा सवाल पूछे जाने चाहिए. क्योंकि अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे, तो इनसानी बुद्धी धीरे-धीरे सो जाएगी. आपको ऐसा इनसान बनना चाहिए कि आपको कुछ भी न कहना पड़े. आप वैसे व्यक्ती बनिये, कि हर कोई आपके जैसा बनना चाहे. सभी बच्चे आपके जैसा बनना चाहे. तो यह आपके लिए काफी कसरत है. आपको उनकी तरह नाचना सीखना होगा. उनकी तरह गाना गाना होगा उनकी तरह बोलना होगा फिर वे कहेंगे वाह मुझे ऐसा बनना है तो ऐसे बनिये कि वे आपसे प्यार करने लगें उनसे कुछ मांगिये मत अगर आपको कोई प्यार करें तो आपको क्या करना चाहिए आपको थोड़ा चमकना चाहिए हाँ याना आपको थोड़ा चमकना चाहिए कैसे चमके मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि अलग माहौल में आपको अलग तरह से चमकना होगा मेरे लिए मेरी इमानदारी मेरी नैतिकता के कारण नहीं है मेरी इमानदारी मेरी मानवता के कारण है यही एक मात्र मूल्य हम में होना चाहिए कि हम इंसान हैं बाकी सभी मूल्य हमने खुद बनाए हैं, है ना? जरूरी बात यह है कि हम कभी भी अपनी मानवता से समझोता ना करें क्योंकि कई बार हमारी नैतिकता हमारे मूल्य, हमारे नियम हमारी मानवता के खिलाफ होते हैं नाम के नैतिक लोग एक दूसरे के साथ अमानविये चीज़े कर रहे हैं है ना? धर्म के नाम पर नैतिकता के नाम पर नियमों और मूल्यों के नाम पर लोगों ने एक दूसरे के साथ भायानक चीज़े की है, है न? तो मानवता का क्या मतलब है? देखिए, इस धर्ती का हर प्राणी अपनी स्वभाविक बुद्धी से जीता है उनमें कोई नैतिकता, कोई मूल्य, कोई फिलोसफी या धर्म नहीं होता वे अपने स्वभाव से जीते हैं वे अपने स्वभाव से हर चीज़ पर प्रतिक्रिया देते हैं इसलिए हम बाग को बाग, टिड़े को टिड़ा और हाती को हाती कहते हैं सिर्फ आपको सिर्फ आपको हम कहते हैं यानि कि आपको बीइंग या होना आना चाहिए तो क्या आप अद्भुद होते या बुरे? तो इंसान होने का मतलब है, आप जानवरों को देखिए, ऐसा होता है, आपने जंगली जानवरों को ऐसा करते नहीं देखा होगा, पर कम से कम आपने सडक पर कुत्तों को हर जगह पेशाप करते देखा है. आपको लगता है कि उसे पेशाप की समस्या है? नहीं, वह पेशाप का सामराज्य बना रहा है. वो हर दम अपनी सीमाय तै कर रहा है. तो मानव होने की बुनियादी बात यह है, कि हम यहाँ अपने अंदर सीमा का भाव लाए बिना जी सकते हैं. दूसरे सभी प्राणी ऐसे जीते हैं. क्या मेरा है और क्या मेरा नहीं है. यह मेरा एरिया है, वो तेरा एरिया है. पर इंसान में इससे आगे जाने की शमता है. अगर आप उसका इस्तिमाल नहीं करते, तो हमें कहना पड़ेगा कि आप एक इंसानी जीव हैं, तो हमें उनकी नेतिकता की फिक्र नहीं करनी पड़ेगी. जब तक वे अध्भुद इंसान हैं, हमें उनकी मानवता को ऐसे उभारना चाहिए, हमारी मानवता ही हमारे अस्तित्व का चहरा हो. बाकी सब इसके बाद हो. मेरी पसंद नापसंद, मेरी नैतिकता, मेरे मूल्य, मेरी आस्था, मेरे देवता, मेरे देवदूत, मेरा स्वर्ग, सब हमारी मानवता के बाद आएं मानवता ही हमारे अस्तित्व का चहरा होना चाहिए यह आपको हमारे बच्चों में लाना होगा कर दो कर दो कर दो